बारता चौद सम्वत 1962 ना वैशाख वदी आठम ने रोज सवारे मोडी वाडा स्वामी बाल कृष्ण दास्चीय पूछू जे एक साधू ध्यान करे छे ने ध्यान करता करता रोवा माडे छे तेशू समझवो त्यारे बापाश्री बोल्या जे एसाधूनो अवगुणियो स्वभाव छे माटे प्रथम पन श्रीजी महराजनू सुख नहतु ने हाल पन नथी अने जे रुए छे तेतो सिद्धियो छेटे देखाई छे ने पाची अद्रश्य थाई छे इटले रडवु आवे छे अने तेने पामवाने माटे रुदन थाई छे जेने महराजनू सुख के मुर्ती देखाई तेने तो अतिशय आनंद प्राप्त थाई अने अद्रश्य थाई तो पन रोवरावे नहीं अने जे रोवरावे तेतो माया होई एम जानवो माटे जेने मोटा मड़या न होई ने मोटानो जोग न होई तेने ध्यान मार्गमा विग्ण गणा आवे छे अने सिद्धियो तथा अईश्वर्य देखाई तेने ओडखे नहीं एतो जारे मोटा मड़े त्यारे ए विग्णने आववा दे नहीं ने गणान आपीने पात्र करीने ध्यान करावीने मुर्ती सिद्ध करावे माटे पात्र थवाई एवा मोटानो जोग करवो आ लोकमा साधन दशावाडा भक्त उडखाई पन सिद्ध मुक्तने उडखवा ते कठन छे कौनी पेठे तो जेम एकतो सदाईनो बहुज धनाध्य होई अने तेनो खजानो भरेलो होई ने काई उद्यम पन न करतो होई तेथी बहार एनो उद्गोष न जणाई अने एकतो घणा उद्यम करतो होई ने मोटा मोटा शहरों मा दुकानो चालती होई तेनो उद्गोष बहुज जणाई तेम एकतो जप तप कथा किर्तन सेवा ध्यान बहुज करे तेने जोईने एम जाने जे आतो रात्री दिवस मंडिया रहे छे एम उद्गोष बहुज जणाई अने सिद्ध दशा वाला तो मुर्ती माज रमूज कर्या करे ने मुर्तीना सुखमाज गुलतान होई ने सुखमाज डुब्या होई तेथी कथा वार्ता जप तपादिक बहु करता न देखाई ते क्या थी ओडखाई माटे मुक्त उडखवा ते कलम कठन छे अने जेने पूरुग्नान न होई ते कोईकने समाधी देखे तो अहो हो थाई जाई पन तेतो विशय रूपी वायू लागे तो हुलवाई जाई वासना छे ते समाधीमा भ्रम्मनु सुख आवतु होई त्या थी पाचो खेंची लावे एवी छे अने समाधीमा सकाम भाव छे ने तेमा नुक्सान छे माटे समाधी करता अखंड स्मृती ते श्रेष्ठ छे अने एथी मुर्तीनो साक्षात कार थाई ते श्रेष्ठ छे अने ते थी पण मुर्तीमा रस्बस थाई जवाई ते श्रेष्ठ छे समाधी वाडो सकाम छे अने अखंड स्मृती वाडो निश्काम छे आ सभाथी बीजे जुदी दिव्य सभा जुवा इच्छे तेना मुखनी वाणी न सामभडवी आ सभामा सुख ने तेज ने शीतरता रही छे तेथी सुखपर ना लक्ष्मन भक्तने गोपियों नी पेठे ल्योकान ल्योकान एनी पेठे आनिंदना फुवारा बाहर निकडी कया वारता चौद पुर्ण